जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों आज हम आप सभी को इस वीडियो में बताने वाले हैं SSC GD Constable भर्ती 2024 के बारे में। इसकी पोस्ट यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं कि साठ हज़ार प्लस लिखा हुआ है। और यहाँ पर बात करें तो SSC GD Constable की अगर आप सभी तैयारी कर रहे हैं तो एक बात याद रखना मेरे भाई कि पैरामिलिट्री में जाने का सपना जो है आप सभी का वो एसएससी जीडी ही पूरा कर सकता है। अगर आप एसएससी जीडी की तैयारी नहीं कर रहे हैं, तैयारी शुरू कर दीजिए। अब आप सभी तैयारी किस प्रकार से करेंगे, एग्जाम सिलेबस क्या रहने वाला है, इसके भर्ती में सिलेक्शन पाने के लिए आप सबको क्या क्या करना पड़ेगा, क्या क्या Selection Process से आप सबको गुजरना पड़ेगा, ये सारी चीज़ें आज हम आप सभी को इस वीडियो में विस्तार से समझाने वाले हैं। तो बने रहना इस वीडियो में ताकि आप सभी को सारी जानकारी मिल सके। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन ऑल पर जरूर प्रेस कर लें। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं हम। ध्यान दीजिएगा आप सभी की SSC GD Constable की जब भी कोई भर्ती निकल के आती है, मैं आपको इस चार्ट के माध्यम से यहाँ पर समझाना चाहता हूँ, ध्यान सुनिएगा आप सभी। यहाँ पर बात करें एसएससी जीडी की, जब भी कोई भर्ती यहाँ पर निकल के आती है और लगभग ये भर्ती हर साल यहाँ पर निकल के आ रही पिछले तीन सालों में, ठीक है। आपको बता दें कि इस भर्ती का ऑनलाइन अप्लाई 24 नवंबर 2023 से आप सभी कर सकते हैं। अगर हम बात करें पोस्टों की तो यहाँ पर करीब साठ हज़ार प्लस पोस्ट आप सभी को देखने को मिल सकता है। और भी बात करें तो एसएससी जीडी में पैरामिलिट्री के सारे फोर्सेस यहाँ पे रहते हैं। बात करें तो पहले नंबर पर आपका बीएसएफ हो गया, दूसरे नंबर पर आपका एसएसबी हो गया, तीसरे नंबर पर आपका सीआईएसएफ हो गया और चौथे नंबर पर आप सभी का आईटीबीपी हो गया। क्या हो गया? आईटीबीपी हो गया। मतलब यहाँ पर एक हो, एक दो तीन चार, ठीक है। पांचवें नंबर पर आप सभी का यहाँ पर ध्यान दीजिएगा एस ए आर हो गया, मतलब असम राइफल, ठीक है। उसके बाद आपका हो गया एस एस एफ, ध्यान दीजिएगा एस एस एफ। उसके बाद आपका हो गया, क्या हो गया, नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो, मतलब एनसीबी। क्या हो गया? एनसीबी, ठीक है। इतनी फोर्सेस आपकी रहती हैं, मतलब एक दो, ध्यान दीजिएगा एक दो तीन चार पाँच छः सात, ये सात फोर्सेस की वैकेंसी आप सबको देखने को मिलती है एसएससी जीडी के थ्रू। और बात करें यहाँ पर तो जैसे बीएसएफ का है, एसएसबी का है, सीआईएसएफ का है, आईटीबीपी का है, एनसीबी का, एसएसएफ का, असम राइफल का, तो इन सभी फोर्सेस के जो जीडी के पद होते हैं, जनरल ड्यूटी जिसे बोला जाता है, वो पद एसएससी जीडी के थ्रू निकाला जाता है वैकेंसी। और जैसे मान लेते हैं असम राइफल में तीन हज़ार पोस्ट खाली है, एसएसएफ में दो सौ पोस्ट खाली है, बीएसएफ में पचास हज़ार पोस्ट खाली है, मतलब एग्जांपल मैं आपको दे रहा हूँ, एसएसबी में दो हज़ार पोस्ट खाली है, सीआईएसएफ में एक हज़ार पोस्ट खाली है। तो इन सभी को मिलाकर यहाँ पर एसएससी जीडी इसका नाम दिया गया है। और एसएससी जीडी मतलब एसएससी ही आप सबका एग्जाम करवाएगी, एसएससी जीडी के नाम से इसकी भर्ती आती है। और सभी फोर्सेस की वैकेंसी को मिलाकर यहाँ पे करीब साठ हज़ार पोस्ट की वैकेंसी निकल के आ रही है। इस भर्ती के लिए आप सभी 24 नवंबर से फॉर्म को अप्लाई कर सकेंगे। इस भर्ती में सबसे पहले आप सभी का एग्जाम होगा, उसके बाद आप सभी का फिजिकल होगा, उसके बाद आप सभी का मेडिकल होगा, फिर आप सबको यहाँ पे ज्वाइनिंग दे दिया जाएगा। अगर हम बात करें तो एग्जाम कैसे होने वाला है, एग्जाम में आप सभी से 80 क्वेश्चन पूछा जाएगा, जो कि ऑनलाइन माध्यम से आपका एग्जाम होगा। 80 क्वेश्चन आपका 160 नंबर का रहने वाला है। बात करें तो आप सभी से 20 क्वेश्चन मैथ पूछा जाएगा, 20 क्वेश्चन आप सभी से रीजनिंग पूछी जाएगी और 20 क्वेश्चन आप सभी से यहाँ पे जीके पूछा जाएगा और जीके में ही आप सभी का करंट अफेयर और जीएस भी रहने वाला है। उसी प्रकार से 20 क्वेश्चन आप सभी का Hindi या फिर English आपसे पूछा जाता है। ये दोनों आपका ऑप्शनल है, चाहे आप Hindi करिए चाहे आप English करिए, ठीक है। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन की बात करें तो 80 क्वेश्चन आप सभी से पूछा जाएगा, जो कि 160 नंबर का रहने वाला है। 0.5 का आप सभी का इस भर्ती के लिए नेगेटिव मार्किंग रहता है। समय आप सभी को 60 मिनट का दिया जाता है, यानी एक घंटे के अंदर आप सभी को 80 क्वेश्चन यहाँ पे हल करने होते हैं। ये आपका यहाँ पे सिलेबस हो गया, ठीक है। इसी सिलेबस की तैयारी करके आप सभी यहाँ पर अपना जॉब फिक्स कर सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी को बता दें कि अगर आप सभी तैयारी कर रहे हैं SSC GD Constable 2023 की नई भर्ती की, तो आप सबके लिए बेस्ट बुक निकल के आ चुकी है, जो कि चक्षु पब्लिकेशन की रहने वाली है। यह बुक आपकी तैयारी को और ज़्यादा मजबूत बना सकती है, क्योंकि आप सभी को इस बुक में 2800 प्लस बहुविकल्पीय प्रश्न मिलने वाले हैं। पाँच सॉल्व पेपर आपको दिया जाएगा 2023 से लेकर 2021 तक का। 100% आपके सिलेबस पर यह बुक आधारित है। और आप सभी को बता दें यहाँ पे जितने भी सिलेबस हैं इस बुक में काफ़ी सरल तरीके समझाए गए हैं, चाहे आपका रीजनिंग हो, सामान्य ज्ञान, मैथ या फिर Hindi या English, सभी कुछ काफ़ी विस्तार समझाया गया है और आपके पैटर्न पर यह बुक आधारित है। अगर आप सभी इस बुक को परचेस करते हैं, साथ ही में आप सभी को स्टडी गाइड मिलने वाला है, जिससे आप सभी अपनी तैयारी को दोगुनी मजबूत कर सकते हैं। अगर आप सभी इस बुक को ऑनलाइन माध्यम से परचेस करना चाहते हैं तो वीडियो के DESCRIPTION में लिंक दिया गया है, वहाँ से आप सभी इस बुक को परचेस कर सकते हैं या फिर अपने मार्केट से भी ऑफलाइन माध्यम से परचेस कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं, जैसे आप सभी एग्जाम क्वालिफाई कर लेते हैं फिर आप सभी का फिजिकल होगा। फिजिकल आप सभी के यहाँ पे ध्यान दीजिएगा 170 सेंटीमीटर यहाँ पर मेल की हाइट होनी चाहिए। और यहाँ पर बात करें मेल का चेस्ट, तो मेल का जो चेस्ट है वो यहाँ पे 80 बिना फुलाए होना चाहिए। फुलाने के बाद यहाँ पे 83 सेंटीमीटर, सॉरी दोस्तों 85 सेंटीमीटर आप सभी का चेस्ट हो जाना चाहिए। तो आप सभी यहाँ पर चेस्ट को और हाइट को भी क्वालिफाई कर जाएंगे। फिर आप सभी का यहाँ पे रनिंग होगा। रनिंग की बात करें यहाँ पर तो आप सभी को पाँच किलोमीटर की रनिंग करना होगा और जो कि चौबीस मिनट के अंदर रनिंग को क्वालिफाई करना होगा। जो बच्चा यह कर लेता है वो रनिंग को भी क्वालिफाई कर जाएगा। जैसे आप सभी सारी चीज़ें कर लेते हैं फिर आप सभी का उसी दिन यहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। ध्यान दीजिएगा आपका डीवी होगा, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपका हो जाएगा। और जैसे आप सभी ये सारी चीज़ें क्वालिफाई कर लेते हैं फिर जितनी वैकेंसी निकल के आई रहेगी भर्ती में, जैसे मान लेते हैं साठ हज़ार पोस्ट निकल के आ रही है, तो आपको बता दें कि साठ हज़ार जैसे मान लो पोस्ट आई है तो इसके तीन गुना बच्चे बुलाए जाएंगे मेडिकल के लिए। ध्यान दीजिएगा, मेडिकल के लिए इसके तीन गुना बच्चे बुलाए जाएंगे और उसके लिए एक कट ऑफ तैयार की जाएगी फिजिकल के बाद। फिजिकल जैसे हो जाएगा उसके बाद आपकी एक कट ऑफ तैयार की जाएगी, उसी के अकॉर्डिंग तीन गुना बच्चे बुलाए जाएंगे मेडिकल के लिए। मेडिकल जैसे ही आप सभी का हो जाएगा उसके करीब पंद्रह दिन या फिर एक महीना मान सकते हो, इसके अंदर में एक फाइनल कट ऑफ जारी की जाती है, जो कि आपकी रिटर्न एग्जाम में आप जो नंबर पाए रहेंगे उसी के अकॉर्डिंग ही आपकी एक कट ऑफ फिर से बनाई जाती है और उसमें जिस बच्चे का नाम रहेगा वो वो बच्चा समझ लो किसी न किसी फोर्स में सेलेक्ट हो जाता है और उसमें नाम भी लिखा रहेगा कि ये बच्चा, इसका डेट ऑफ बर्थ है, ये किस फोर्स में सेलेक्ट हुआ है, बीएसएफ में हुआ है या फिर आईटीबीपी में हुआ है, सीआईएसएफ में हुआ है, किस में हुआ है, सब लिखा हुआ आपको पीडीएफ में दिख जाता है। इसी प्रकार से आप सबका सिलेक्शन प्रोसेस SSC GD का रहता है। अगर आपका सपना है पैरामिलिट्री में जाकर अपना अपना सपना पूरा करना, या फिर आपको एक रोजगार चाहिए, या फिर आप सरकारी नौकरी तलाश कर रहे हैं, या फिर आप सबका सपना है वर्दी वाली जॉब करने का, तो इससे बढ़िया मौका आपको नहीं मिलने वाला है। चौबीस नवंबर से फॉर्म अप्लाई होगा, आप सभी फॉर्म अप्लाई जरूर करिएगा। अगर आप तैयारी नहीं कर रहे हैं, तैयारी आप सभी इसकी शुरू कर सकते हैं। मैथ और रीजनिंग को अगर आप सभी यहाँ पर अच्छे से प्रैक्टिस करते हैं तो आप सभी यहाँ पर इस वैकेंसी को लेकर जा सकते हैं, सरकारी नौकरी आप सभी पा सकते हैं, वर्दी वाला आप सभी जॉब यहाँ पे पा सकते हैं। लेकिन आपको मैथ और रीजनिंग पर विशेष फोकस करना पड़ेगा। बात रही Hindi, Hindi आप सभी यहाँ पर कर ही लेंगे। आपको बता दें यहाँ पे कि आप सभी का जो जीके जीएस रहता है, जीके जीएस यहाँ पे किस्मत के ऊपर रहता है मेरे भाई, कितना भी पढ़ लो लेकिन पढ़ा हुआ आता नहीं है, बच्चों का ये कमेंट रहता है। लेकिन मैं आपको इतना कहना चाहता हूँ कि आप सभी अगर मान लो हज़ार क्वेश्चन पढ़ डालते हो, उसमें से अगर आपका एक क्वेश्चन पेपर में भिड़ गया, समझ लो वो आप सबके लिए बहुत ही अच्छा है, ठीक है, बहुत ही अच्छा है। तो इस प्रकार से आप सभी यहाँ पे अपनी तैयारी को करिएगा। मैथ और रीजनिंग पर आप सभी विशेष फोकस करिएगा। मैथ और रीजनिंग में आप सभी को यहाँ पे स्कोर लेकर आना है चालीस में से चालीस का, ठीक है। इस प्रकार से आपका यहाँ पे होना चाहिए टारगेट। अब मैंने आपको सारी जानकारी दे दी है, अप्लाई कब से होगा मैंने आपको बता दिया है। पोस्ट आप सभी की करीब मैंने बता दिया कि साठ हज़ार के अप्रॉक्स यहाँ पे आपकी पोस्ट यहाँ पे रहने वाली है। तो इतना पोस्ट आपकी अगर नहीं निकलती है तो बाद में बढ़ जाएगी वैकेंसी, लेकिन अप्रॉक्स यहाँ पे साठ हज़ार के आसपास वैकेंसी आप सभी को देखने को मिल सकता है। सारी चीज़ें मैंने आपको बता दिया है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, आगे भी आप सभी इसी प्रकार की वीडियो पाना चाहते हैं तो कमेंट कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन वाले पर जरूर प्रेस कर लें। अगर आप चैनल सब्सक्राइब किए रहेंगे तो आपके पास फ्यूचर में कोई वीडियो अगर अपलोड हो चैनल पर तो आपको नोटिफिकेशन जरूर मिलेगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक शानदार अपडेट से, तब तक ले जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।